नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है कब्ज चाहे कितनी भी पूरानी हो इन नुस्खों के सिर्फ एक पर प्रियोग से ही जड़ से खत्म आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे जिनसे आप कब्ज से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों कब्ज पेट में होने वाली बीमारियों में से एक है जो हमारी पाचन शक्ती के कमजोर होने के कारण होती है अगर लंबे समय तक इसे ऐसे ही इग्नौर किया जाए तो ये किसी बड़ी बीमारी का करण बन सकती है जैसे की बवासीर होना और फिर इससे पीछा छुड़वाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है दोस्तों जब खान पान ठीक नै होने के करण खाना ठीक से हजम नहीं होता तब उस थीथी में कवज और एसेडिटी की समस्या उत्पन हो जाती है इसके लिए आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलो नुस्खों के बारे में बताएंगे जिनसे आप इस समस्या को आसाने से ठीक कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं उनके बारे में तिरफला चुर्ण कवज की समस्या का एक स्टीक सा इलाज है तिरफला चुर्ण का सेवन करना यदि आप रात को सोने से पहले एक चमच तिरफला चुरण गरम पानी के साथ लेते हैं तो इससे मत्र दो दिन में ही पुरानी से पुरानी कबज भी ठीक हो जाती है इसलिए दोस्तों इसका सेवन जरूर करें निम्बू और शहद कबज का इलाज करने के लिए निम्बू और शहद बहुत ही फायदेमद है निम्बू के सेवन से आप पेट की हर बड़ी से बड़ी बीमारी का इलाज कर सकते हैं कबज का इलाज करने के लिए आपको रोजाना सुबह खाली पेट एक गिलास गरम पानी में आदा निम्बू और एक चमच शहद मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए और कम से कम 15 मिनट तक सैर जरूर करें इससे भी आपकी कब्ज का इलाज हो जाएगा अलसी कब्ज को ठीक करने के लिए आप अलसी का सेवन भी कर सकते हैं इसके लिए अलसी को सुखा कर इसे पीस कर चुर्ण बना ले अब इस चुर्ण का एक चमच रोजाना गरम पानी के साथ सेवन करें इससे भी आपकी कब्ज और एसेडिटी की समस्या ठीक हो जाएगी पालक का जूस पालक के जूस से भी आप कब्ज को ठीक कर सकते हैं इसके लिए पालक के कुछ पत्तों को अच्छे से साफ करें और इनमें एक गिलास पानी मिलाएं और इसे ब्लेंडर में ब्लेंड कर लें अब इस मिश्रन को चान कर इसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक मिला कर इसका सेवन करें। ऐसा रोजाना करने से आपकी कब्ज ठीक हो जाएगी। अधिक मातरा में पानी पीए। कबज को ठीक करने के लिए बहुत ही आसान सा उपाय है, अधिक मातरा में पानी पीना, पानी हमारे पेट की सभी समस्याओं को ठीक कर देता है, आप ठंडा या गरम कैसा भी पानी पी सकते हैं, अक्सर जो लोग बहुत ही कम पानी पीते हैं, उन्हें कबज की समस्या जादा हो इसलिए दोस्तों स्वस्थ रहने के लिए दिन में कम से कम 3-5 लेटर पानी जरूर पिए इससे आपको कोई भी बीमारी नहीं होगी तो दोस्तों ये थे वो आसान से उपाए जिनसे आप अपनी कब्ज की समस्या को ठीक कर सकते हैं और अपने श्रीर को स्वस्थ वर दिजिए ताकि आपको हमारे सभी आने वली वीडियो की नोटिफकेशन समय से मिलती रहे धन्यावा दोस्तों